हेलो एवरीवन, सो आज हम बात करेंगे यहाँ पे N O N C contacts के बारे में और ladder logic के बारे में। तो यहाँ पे अगर अपन देखें तो बेसिकली दो टाइप के contacts होते हैं, एक होता है Normally Open Contact, दूसरा होता है normally closed contact, है ना। सो Normally Open Contact की अगर अपन बात करते हैं तो यहाँ पे एक डायग्राम दे रखा है। इस डायग्राम में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक L1 है जो कि 24 वोल्ट सप्लाई है और L2 है जो नेगेटिव सप्लाई है, है ना। तो नेगेटिव इमेजिन, इमेजिन करते हैं अपन, यहाँ पे L2 जो है नेगेटिव है तो लैम्प के एक टर्मिनल पे क्या जा रहा है, नेगेटिव सप्लाई, और दूसरे टर्मिनल पे यहाँ पे क्या जाएगा, L1 जाएगा जो कि 24 वोल्ट सप्लाई है। बट यहाँ पे अपन ने ये कर रखा है, ये एक स्विच के थ्रू मैंने इसको कंट्रोल करके रखा हुआ है, है ना। जब मैं इस स्विच को एक्टिव करूँगा तभी ये लैंप एक्टिवेट होगा और हाई होगा। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे Normally Open Contact है, ये Normally Open Contact है, इसका मतलब क्या होगा, इनिशियल कंडीशन में ये ओपन रहेगा। ओपन होने की वजह से जो यहाँ पे 24 वोल्ट सप्लाई है वो इस लैम्प के इस टर्मिनल पे नहीं गई है, है ना। लेकिन जैसे ही मैं इसको एक्टिवेट करता हूँ तो यहाँ पे कंडीशंस अपन ऑब्जर्व करते हैं। जब मैंने इसको एक्टिवेट नहीं करके रखा हुआ है, जो भी Normally Open Contact है उसको मैंने एक्टिवेट नहीं करके रखा है, that means inactivated, that is zero, तो मेरा एलईडी जो है वो नहीं जल रहा है, that means ये भी ज़ीरो है। जब मैं इसको एक्टिवेट करता हूँ, that means जब मैं पुश-, स्विच को प्रेस कर दूंगा, स्विच प्रेस करूंगा तो क्या होगा, ये क्लोज कॉन्टैक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। क्लोज कॉन्टैक्ट में कन्वर्ट होगा, that means NO क्या हो गया, एनसी हो गया, क्लोज हो गया। अब क्लोज हो गया तो ये एक्टिवेट हुआ है, बेसिकली मैंने इसको एक्टिवेट किया है, है ना। तो एक्टिवेट होने के बाद जो आउटपुट है वो हाई हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो 24 वोल्ट सप्लाई है वो यहाँ से यहाँ ट्रेवल करके इसके पास चली जाएगी और लैम्प मेरा हाई हो जाएगा, है ना। सिमिलरली अपन Normally Closed Contact की बात करें, Normally Closed Contact का मतलब यहाँ पे ये है कि इनिशियली ये कॉन्टैक्ट बना हुआ रहता है या इसको क्लोज, यह क्लोज रहता है ना। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ये 24 वोल्ट सप्लाई है, ये मेरे लैम्प के पास कंटिन्यूसली जा रही है, है ना। जैसे ही, जैसे यहाँ पे अगर आप देखोगे इनएक्टिव कंडीशन, तो यहाँ पे आउटपुट मेरा हाई है, है ना। ये देखो यहाँ पे ये जो मेरा लैंप है ये हाई है, है ना। अब मैं क्या करूँगा, जैसे ही इस स्विच को प्रेस करता हूँ, जैसे ही मैंने इस स्विच को प्रेस किया तो ये स्विच एक्टिवेट होगा, that means इसको प्रेस किया तो ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद क्या होगा, जैसे ही ये ओपन होगा तो मेरा लैंप क्या हो गया, लैंप मेरा ऑफ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हो गया, जैसे ही मैंने ओपन किया तो 24 वोल्ट सप्लाई यहाँ से यहाँ पे लैंप के पास जाना बंद हो जाएगी, है ना। सो बेसिकली जब भी मैं एनसी कॉन्टैक्ट को प्रेस करता हूँ या एक्टिवेट करता हूँ तो वो क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है एनओ में, या बोल सकते हैं ओपन कॉन्टैक्ट में। तो यहाँ पे नॉर्मली ओपन के केस में जब अपन उसको एक्टिवेट करते हैं तो वो एनसी में कन्वर्ट हो जाता है, और सिमिलरली अगर मैं नॉर्मली क्लोज की बात करूँ उसको एक्टिवेट करेंगे तो वो ओपन में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना। यही चीज़ अपन यहाँ पे देखते हैं नेटवर्क के अंदर। यहाँ पे plc के अंदर क्या होता है, नेटवर्क्स होती है या रंग्स होती है। तो बेसिकली जो सीमेंस है, सीमेंस के अंदर अपन क्या बोलते हैं, इसको नेटवर्क्स बोलते हैं, है ना। तो नेटवर्क में भी अगर आप देखोगे, जैसे यहाँ पे L1 है, है ना, L1 कहाँ पे है, इसमें लेफ्ट साइड में। L1 को अपन ने क्या बोल रखा है, 24 वोल्ट सप्लाई। तो यहाँ पे इस एंड को अपन बोल सकते हैं कि ये 24 वोल्ट सप्लाई, इमेजिन करके चलते हैं कि this is our 24 volt supply. और इसका ये मेरा लैंप है जो कि यहाँ पे ये कॉइल है, है ना, और ये जो कॉन्टैक्ट है वो यहाँ पे एनसी है, सिमिलरली यहाँ पे भी वो कॉन्टैक्ट एनसी है। अब यहाँ पे मैंने जो ये वाला एंड है, इस एंड को अपन क्या बोलते हैं, L2 बोलते हैं। L2 का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, ये नेगेटिव हो गया, है ना। तो इस कॉइल को क्या क्या चाहिए, एक तरफ से 24 वोल्ट सप्लाई आएगा और दूसरी तरफ से क्या आएगा मेरे पास, नेगेटिव आएगा। तो ये जो आउटपुट है वो एक्टिवेट रहेगा, है ना। अभी आप यहाँ पे देखोगे तो ये बेसिकली नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट है। नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट है मतलब क्या होगा, इनिशियली जो लैंप है वो हाई कंडीशन में रहेगा, है ना। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो वही चीज़ अपन ने क्या कर रखी है, ये जो plc के अंदर अपन सेलेक्ट करते हैं वो एनसी कॉन्टैक्ट इस तरीके का होता है, है ना। तो जब भी मैं इनिशियल कंडीशन में अगर आप देखूंगा I zero dot one, I zero dot one क्या है मेरा, ये जो एड्रेस है अभी इनिशियली एनसी कंडीशन में है, तो मेरा आउटपुट क्या रहेगा, हाई रहेगा। जैसे ही मैं इस एड्रेस को एक्टिवेट करूँगा, that means I zero dot one को मैं वन करता हूँ या एक्टिवेट करता हूँ, तो ये एनसी कॉन्टैक्ट एनओ बन जाएगा। एनओ बनने की वजह से ये जो मेरा आउटपुट है वो लो हो जाएगा, है ना। सिमिलरली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने क्या कर रखा है, ये L1 है और ये L2 है। तो अगेन यहाँ पे 24 वोल्ट सप्लाई है और यहाँ पे नेगेटिव सप्लाई है। तो वहाँ यहाँ भी अपन ये कंसिडर करके चलते हैं कि ये मेरा जो है 24 वोल्ट सप्लाई वाला एंड है और यहाँ पे मेरे को नेगेटिव सप्लाई मिल दे रखा हूँ, है ना। अब जैसे ही मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैंने स्विच ले रखा है जो कि एनओ कॉन्टैक्ट है। जैसे ही मैं इसको प्रेस करूँगा तो ये पावर सप्लाई यहाँ से इस लैम्प तक चली जाएगी, है ना। सिमिलरली यहाँ पे भी मैं क्या कर रहा हूँ, ये मेरा एनओ कॉन्टैक्ट जो कि मैं plc के अंदर सेलेक्ट करता हूँ, है ना। तो जब भी इस एनओ कॉन्टैक्ट को एक्टिवेट कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आई ज़ीरो डॉट ज़ीरो को एक्टिवेट करता हूँ मैं, तो यहाँ से पावर सप्लाई जो 24 वोल्ट पावर सप्लाई है वो यहाँ से ट्रेवल होके इस एलईडी के पास चली जाएगी, है ना। तो ये मेरा जो एलईडी है ये हाई हो जाएगा, या बोल सकते हो कि ये जो आउटपुट है plc का उसका एड्रेस नंबर Q zero dot zero high हो जाएगा, है ना। तो ये सब अपन देखेंगे जब अपन plc के अंदर प्रोग्राम करेंगे, है ना। अब यहाँ देखते हैं बेसिकली अगर मेरे पास पुश बटन्स है, है ना, और पुश बटन से मैं किस तरीके का एक्शन चाहता हूँ वो मैं plc का प्रोग्राम से कंट्रोल कर सकता हूँ। सपोज़ मेरे पास एक एनओ पुश बटन है और उससे मैं चाहता हूँ कि वो एनओ की तरह एक्ट करे, ओवरऑल कैसी एक्ट करे, एनओ की तरह, तो मैं प्रोग्राम में भी क्या ले लूँगा, एनओ ले लूँगा, है ना। सिमिलरली अगर मैं चाहता हूँ कि मेरे पास जो पुश बटन है वो एनसी टाइप की है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वो एक्ट कैसी करे, नॉर्मली ओपन की तरह एक्ट करे, है ना। फाइनल एक्शन मैं उससे क्या चाह रहा हूँ, नॉर्मली ओपन चाह रहा हूँ, तो मैं सॉफ्टवेयर में क्या सेलेक्ट कर लूँगा, एनसी सेलेक्ट कर लूँगा, है ना। सिमिलरली अगर मैं बात करूँ पुश बटन में, अगर मेरे पास एनओ टाइप की पुश बटन है, है ना, एनओ टाइप की पुश बटन है और मैं चाहता हूँ कि वो ओवरऑल एनसी की तरह एक्ट करे, तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे normally closed ले सकता हूँ सॉफ्टवेयर के अंदर। तो जो भी चेंजेस हैं मैं सॉफ्टवेयर के अंदर तो कर सकता हूँ और अकॉर्डिंगली मैं जो मेरी पुश बटन है उसकी एक्शंस को कंट्रोल कर सकता हूँ, है ना। तो यहाँ पे मेरे पास अगर आप देखोगे लास्ट केस में, तो यहाँ पे पुश बटन कैसा है, normally closed है, normally closed है और फाइनल एक्शन भी क्या चाहिए मेरे को, normally closed वाली चाहिए। तो यहाँ पे मेरे पास जो प्रोग्राम है उसके अंदर मैं क्या लिखूँगा, नॉर्मली ओपन लिखूँगा। तो इस तरीके से मैं क्या कर सकता हूँ, कंट्रोल कर सकता हूँ, है ना। सो, बाकी की चीज़ें अपन हैं नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। So thank you.